Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
भारतीय दूरसंचार उद्योग में रिलायंस जियो के आने से एक बड़े बदलाव के बाद वर्तमान ऑपरेटर्स विभिन्न तरीकों की मदद से अधिक से अधिक ग्राहकों को लुभाने की कोशिश कर रहे हैं। इन तरीकों में नेटवर्क की गुणवत्ता, कवरेज और क्षमता को बढ़ाने के लिए भी काम किया जा रहा है। वोडाफोन आइडिया लिमिटेड ने पहले ही दिल्ली NCR और अन्य क्षेत्रों में नए उपकरणों को तैनात करते हुए नेटवर्क की गुणवत्ता को बढ़ाया है। इसके अंतर्गत शहरी क्षेत्रों को विशेष ध्यान दिया गया है। सुनील भारती मित्तल के नेतृत्व वाली यह टेलीकॉम ऑपरेटर अपने नेटवर्क की कवरेज और क्षमता को बढ़ाने का फैसला किया है ताकि ग्राहकों को अच्छी सेवाएं प्रदान किया जा सके। कई स्थानों पर नए नेटवर्क की बुनियादी ढांचों को तैनात किया गया है। जानकारी के लिए बता दें कि भारती एयरटेल उत्तर पूर्व और असम क्षेत्रों में LTE 900 तकनीक का उपयोग कर रहा है। इसके साथ साथ कंपनी अब इस नई तकनीक को दिल्ली NCR क्षेत्र में भी तैनात किया है। भारती एयरटेल ने यह घोषणा करते हुए कहा है कि हमने उत्तर पूर्वी इलाकों के साथ साथ दिल्ली NCR में अपने मोबाइल नेटवर्क को 900 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम पर LTE 900 technology को तैनात किया है। यह नई तकनीक नेटवर्क क्षमता और इंडोर कवरेज में डेटा स्पीड को बढ़ाएगा। कंपनी का कहना है कि इस नई तकनीक के तैनात होने से एयरटेल स्मार्टफोन ग्राहक इमारत, घरों, कार्यालय और मॉल के अंदर भी बेहतर 4G उपलब्धता और स्पीड का आनंद ले पाएंगे। जानकारी के लिए बता दें कि LTE 900 एकमात्र तकनीक नहीं है जिसे एयरटेल ने फिलहाल तैनात किया है। अपने नेटवर्क कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए एयरटेल ने प्री 5G massive MIMO तकनीक को भी स्थापित किया है। कंपनी ने हाल ही में दिल्ली में लाइव 4G network पर लाइसेंस असिस्टेड एक्सेस ट्रायल किया था, जिसके अंतर्गत स्मार्टफोन पर 500 MB तक की स्पीड दर्ज की गई थी। हालांकि वर्तमान समय में LTE 900 technology उत्तर पूर्वी इलाकों और दिल्ली NCR में लॉन्च किया गया है। धीरे धीरे इस तकनीक को देश भर में स्थापित किया जाएगा।
Telecom news की report.
For the latest telecom news, subscribe to this channel now.